हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि SSC GD 2022 का फाइनल रिजल्ट थोड़े दिन पहले ही डिक्लेयर हुआ है, जिसमें 50,000 बच्चों की सरकारी नौकरी का जो सपना है वो साकार हुआ है। ऐसे में वो बच्चे जो SSC GD 2022 में सेलेक्ट नहीं हो पाए या वो बच्चे जो अगली जीडी की वैकेंसी का इंतजार कर रहे हैं, उनके मन में एक सवाल है कि वैकेंसी आखिरकार कब आएगी, क्या साल 2023 में अगली वैकेंसी एक और बेहतरीन पदों पर देखने को मिलेगी, क्या 2024 में आएगी? सारी बातों का जवाब इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको दूंगा दोस्तों, इसलिए वीडियो को ध्यान से पूरा देखिए। दोस्तों, अगर आप में से कोई बच्चा दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहा है तो हमारा दोस्तों गारंटी बैच, जी हाँ दोस्तों, नो सिलेक्शन नो फीस, केवल आपसे हॉस्टल चार्ज शुरुआत में हम लेंगे। ये जो नया बैच हमारा 1 सितंबर से स्टार्ट हो रहा है। अगर आप हमारे साथ जुड़ के ऑफलाइन तैयारी करना चाहते हैं तो मेरा व्हाट्सअप नंबर है दोस्तों नवासी जीरो दस अट्ठाईस एक सौ अट्ठावन। इस पर आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, हम आपको कंप्लीट डिटेल देंगे एक ऑडियो के माध्यम से, कितनी क्या फीस लगेगी, सारी बातें आपको हम व्हाट्सएप के माध्यम से बताएंगे। डेली लगभग 7 से 8 घंटे पढ़ाएंगे, डेली मैथ और रीजनिंग का मॉक टेस्ट हम करवाएंगे, weekly marathon class, weekly mock test, hostel food और क्लासेस, सारी चीज़ें एक जगह मिलेंगी आपको। सीट केवल 30 रहेंगी। तो अगर आप में से कोई बच्चा हमारे साथ जुड़ के दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की ऑफलाइन तैयारी करना चाहता है तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पे आप हमें व्हाट्सअप पे मैसेज कीजिए, ठीक है। चलिए तो आइए बात करते हैं SSC GD 2023 के बारे में। तो नई वैकेंसी की चर्चाएं दोस्तों, आप जानते होंगे कि बहुत सारे विषयों पर वीडियो ऑलरेडी बन चुकी हैं कि वैकेंसी 80,000 आएंगी, कोई कह रहा है कि 90,000 आएंगी, कोई तो लाख के पार जा रहा है, ठीक है। तो उन्हीं डाउट्स को मैं यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। देखिए दोस्तों, SSC GD की जो वैकेंसी है जनरली हर 2 साल में एक बार आ जाती है। आपने देखा होगा 2018 में आई, फिर 2020 में आई, फिर 2022 में आई। तो अगली जो वैकेंसी है दोस्तों साल 2023 में अगर आएगी, मतलब सबसे बड़ा डाउट तो यह है क्या साल 2023 में वैकेंसी देखने को मिलेगी? तो दोस्तों डेफिनेटली not, ठीक है, बिल्कुल भी नहीं। जो भी आपको ये कह रहा है कि इस साल वैकेंसी आएंगी, दोस्तों बिल्कुल झूठ बोल रहा है, इस साल जीडी की वैकेंसी नहीं आएंगी दोस्तों। क्लियर होगी बात? तो फिर वैकेंसियां कब आएंगी दोस्तों? वैकेंसी आएंगी आपकी साल 2024 में। कब तक आएंगी दोस्तों? हो सकता है कि आपको फरवरी या मार्च तक आपको ये वैकेंसियां देखने को मिल सकती है, यानी अगले साल के पहले हाफ में, जून से पहले पहले आपको ये वैकेंसियां देखने को मिल सकती हैं। बात करें टोटल वैकेंसियां कितनी रहेंगी तो मान के चलिए दोस्तों मिनिमम 40,000 के आसपास तो वैकेंसियां रहेंगी। जनरली आपने देखा 2020 की जो वैकेंसी थी 25,000 पदों पर आई थी, लेकिन 2022 की वैकेंसी बढ़कर बाद में 49,000 फाइनल बच्चों को यहाँ पे पास किया गया, वैकेंसी एक्चुअल में पचास हजार से ज्यादा थी। ठीक है, तो जनरली 40 के आसपास वैकेंसी है, तो आप मान के चलिए। इस वैकेंसी के लिए दोस्तों उम्र जो है आपकी 18 से 23 साल चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए। अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो 18 से 26 साल, और अगर आप एससी एसटी से बिलोंग करते हैं तो उम्र चाहिए दोस्तों यहाँ पे 28 साल। ठीक है, ये एज क्राइटेरिया यहाँ पे रहता है एससी एसटी का। अब सबसे बड़ा डाउट ये भी है कि क्या दोबारा से SSC GD में 3 साल की छूट मिलेगी जो आने वाली वैकेंसी है। दोस्तों पॉसिबल नहीं है, क्योंकि पिछली बार तो कोरोना काल था, उसकी वजह से इस साल जो वैकेंसी आई 2022 में उसमें छूट मिली, लेकिन अब पॉसिबल नहीं है। ठीक है, सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो दोस्तों पहले आपका सीबीटी होता है, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है, उसके बाद आपका पीएसटी और पीटी होता है, उसके बाद आपका मेडिकल होता है, और उसके बाद फाइनल लिस्ट आपकी लगा दी जाती है। ठीक है, तो कहने का मतलब जीडी की जो वैकेंसी है साल 2023 में किसी भी कंडीशन में नहीं आएगी दोस्तों। 2024 में फरवरी मार्च तक आपको ये वैकेंसी देखने को मिलेगी दोस्तों। तो जो भी बच्चे जीडी की तैयारी कर रहे हैं लगातार कंटिन्यू रहिए तैयारी में। इसके अलावा दोस्तों इस साल साढ़े सात हजार पदों पर दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी है। तो जो बच्चे जीडी में फेल हो गए या जिनका सपना है दिल्ली पुलिस में जाने का, दोस्तों 1 सितंबर से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। 1 सितंबर से ही हमारा गारंटी बैच स्टार्ट हो रहा है, जिसमें आपसे केवल हॉस्टल चार्ज लिया जाएगा। लगने के बाद हम चार्ज लेंगे, जो हमारा हॉस्टल के अलावा जो चार्ज है वो लगने के बाद रिटर्न पास कर देंगे, फिजिकल पास कर देंगे, जो फाइनल लिस्ट में नाम आ जाएगा तब हम आपकी जो फीस है वो चार्ज करेंगे हमारी। उससे पहले केवल हॉस्टल चार्ज लगेगा। तो जो भी बच्चा हमारे साथ जुड़ के पढ़ना चाहता है, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है नवासी जीरो दस अट्ठाईस एक सौ अट्ठावन, इस पे व्हाट्सअप पे मैसेज कीजिए। और 1 सितंबर से हमारी क्लास स्टार्ट हो रही है, तो जल्द से जल्द अकेडमी को ज्वाइन करें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चलो सब्सक्राइब करें हमारे साथ जुड़े रहने के लिए। धन्यवाद, जय हिंद।